हलो दिवाइन सोल्स, विल्कम एन विल्कम बैक तो मैं चैनल, मैं हूँ आप लोगी ट्यारो डीडर अधिती भारती, आज मैं एकेन आप लोगे पार्टनर की करेंट फिलिंग्स लेकर आई हूँ, मैं आज चेकरने वाली हूँ, उनके करेंट डीप थॉट्स आपको लेकर क्य है, क्या सोच रहे हैं वो आपको लेकर राइट नौ, मैं डेली मॉर्निंग हूँ, ये डेलिंग पोस्ट करती हूँ, पास्ट के कुस टाइम से मैं बहुत साधा विसी थी, आज से मैं डेली टाइम पर पोस्ट कर पाऊंगे, और एविनिंग में भी मैं कुछ चेंज करेंग रेडिंग मैं डेली पोस्ट करने की कोचिश करूँगी, बाकि आप लोग जानते हैं, मैं शॉर्ट रेडिंग जादा करती हूँ, और अभी के लिए इस रेडिंग पर फोकस करते हैं, ये मेरी हर एक रेडिंग के तरह टाइंडिस रेडिंग है, सभी साइंस के लिए है, ज जितना आपके साथ resonate करती है लिए बाकी को आप ignore करती है आज बहुत दिन के बाद मैं बहुत सुभा को उठी थी मेरे कुछ painting words थे मेरे कुछ responsibilities थे वो बहुत हद तक complete हो गई है और अभी मैं पूरी तरीके से अपनी उपर focus करी हूँ अपनी journey में और आज बहुत दिन के बाद मैंने बहुत टाइम अपने खुद के साथ बिताए है बहुत टाइम और साथ मैं spiritual practice करना एकदम रंभ मूर्त में ये बहुत दिन से मैं नहीं कर पा रही थी लेकिन आज मैं बहुत अच्छा अगर आप लोग भी चाहते हो अपने लाइफ में कुछ positive changes लेकर आना तो आप लोग को भी early morning उठना चाहिए और उस time पर जो आप करना चाहते हो आपके काम ज़रूर आपको करने चाहिए आपको अपकी लाइफ में आप अगर ये करने नहीं करते हो विदिन six months आपको बहुत massive changes जरूर आप देख आएगे manifest भी कर सकते हो जो pending karma है वो आप cleanse कर सकते हो spiritual practice कर सकते हो कुछ भी कर सकते हो लेकिन ग्रम मूत में कोई भी काम करते हो ना उसमें आपको सक्षिस जरूर मिलती है तो आज इसलिए बहुत positive मुझे feel हो रही है अच्छा लग रहा है मुझे बहुत दिन के बाद एक अलग ही energy मुझे feel हो रही है चले देखते हैं क्या है current deep thoughts आपके पार्टनर के क्या सोच रहे है ace of swords two of swords nine of pentacles nine of cups king of cups वाँ आज बहुत ही ज़्यादा positive energy है बहुत सारे लोगों के partner clarity get करने वाले हैं आप लोगों को लेकर इस connection को लेकर आप लोगों के partner clarity get करने वाले हैं यहाँ पर मुझे लग रहा है कि यह जो connection थी न यह आप दोनों में आपके partner के तरफ से जारा मुझे लग रहा है आपके partner ने पहले बहुत सारा effort दिखाए है या फिर वो आपके साथ connection में आए थे communication हो रहा था उन्होंने आपको ऐसा feel करवाया होगा past में कि आप उनकी wish fulfillment हो आप जैसा person ही उन्होंने हमेशा चाहा है और आप भी एक ही जैसे feelings रखते होंगे आपके person के तरफ आपकी dream जो person ह चाहते हैं लेकिन कुछ time से हो सकता है past के कुछ time से आपके partner इस connection को लेकर confused हो गए और आपको भी confusion में डाल दिये थे आपको समझ में नहीं आ रहा था कि क्या ये true love है या कोई illusion है ऐसे confusion में आप थे बहुत दिन से लेकिन right now मुझे दिख रहा है आपके partner again इस connection में effort दे रहे ह और इस connection को लेकर जो भी confusion थे वो धीरे धीरे clear out हो रहे हैं ये और सादा focus करना चाहते हैं इस connection में effort देना चाहते हैं और ऐसा लग रहा है कि आपके partner बहुत सादा खुश है इस connection में फिर से कुछ effort देने के लिए ये खुद ही बहुत सादा excited है हो सकता है past के कुछ time से आपके partner बिल्कुल भी focus नहीं कर पा रहे थे अपनी काम की वज़े से हो सकता है कोई और situation की वज़े से आपके partner थोड़े distance बना रहे थे इनके mind में बहुत से हो सकता है confusion arise हो गए थे conflict बहुत सादा थे साथ मैं ऐसा भी हो सकता है आपके partner कोई दो situation को लेकर confused थे लेकिन धीरे दीरे वो clear out हो रहे है आपके partner खुद बहुत सादा abundance फिल करें अपने आप में खुश या अपने आप में बहुत happiness फिल कर पा रहे है क्योंकि यह बहुत जला contact करने वाले है या तो contact कर चुकÉ है last के कुछ दिनों में आपके partner ने हो सकता है contact किए है कल ही हो सकता है contact किए है और आप स को share करनी है आपके साथ यह emotional बहुत जादा है right now आपको लेकर love feel कर पा रहे है यहाँ पर आज की जो energy है strongly आपर water energy है right now आपके partner आपको लेकर emotional बहुत जादा है यह देखी यह cup लेकर आपके पास आना चाहते है इनकी जैसे कि enlightenment हुई है आपसे दूर होकर और अभी यह आपको अपने love offer करना चाहते है यह clear है बहुत हद तक इनको clarity मिल चुकी है past के time से इनको बहुत जादा ही clarity मिल चुकी his connection को लेकर और यह आपको express करेंगे बहुत कुछ कहने वाले है चलिए सबसे पहले मैं देखना चाहूंगी confusion में क्यू थे क्या situation थी कि यह इतने सादा confused थे family issues हो सकते है family issues में stuck थे आपके partner ऐसा हो सकता है कुछ ऐसे responsibilities थी आपके partner के life में जिससे यह निकल नहीं पा रहे थे हो सकता है आपके partner के उपर इनके पूरी family के responsibilities है या फिर आपके partner ऐसा भी हो सकता है कि third party issues में stuck थे किससे committed थे कुछ major issues मुझे यहाँ पर नहीं लग रहे हैं लेकिन हाँ कोई चोटी मोटी यहाँ पर differences आप दोन में हो सकती है जिस वज़े से आपके partner stuck feel कर रहे थे और बहुत से इनके उपर जैसे के मैंने कहा responsibilities थे किसको छोड़ कर किसके तरफ आगे बरेंगे ऐसा यह सोच नहीं पा रहे थे हो सकता है घर बनाना हो healthy issues हो किसी की या परिवार के कुछ लोगों के responsibilities इनके उपर है बाहर भी इनके काम के बहुत साथा pressure थे किसके के तरफ हो सकता है कोई case चल रहा है family में किसी की ऐसा भी हो सकता है कुछ न कुछ यहां पर था जिस वज़े से आपके partner stuck feel करे थे लेकिन right now आपके partner बहुत हद तक उस situation को control कर चुके है मैं यह नहीं कह सकते हूं कि पूरी तरीके से निकल चुके है जो भी आप दोने में separation को clear करा था लेकिन बहुत हद तक आपके partner ने उसको control कर लिए है और यह पूरी तरीके से confident है कि उस situation से निकल आएंगे right now आपके partner के life में जो struggle है उसके towards आपके partner बहुत clear है यह जानते है कि यह इसको cut off करके निकल जाएंगे या बहुत ही जल्द यह आपकी तरफ वापस आएंगे यह जो भी conflict है आप दोनों के बीच में जो situation differences create करे थे इसको cut off करके बहुत जल्द निकल आएंगे successfully और एक fresh beginning आपके साथ होने वाली है ऐसा आपके partner को clear बता है clarity है इनको और तभी यह अभी आपके तरफ कोई gesture करना चाह रहे हैं या आपके साथ इस connection में आगे बढ़ना चाह रहे हैं यह है इनकी current deep thoughts आपको लेकर चल यह देखते हैं अगर contact करते हैं तो क्या कहेंगे क्या कहना चाहते हैं wait a minute क्या कहेंगे आपके partner यह आपको सबसे पहले तो यह कहेंगे आपसे और यह नहीं भागेंगे क्योंकि आपसे भागते हुए यह खुद भी खुश नहीं थे इनका भी दिल बुडी तरीके से तूटा हुआ था आपसे दूर होकर ऐसा यह सबसे पहले कहेंगे आपको clarify करेंगे क्यों आप दोनों में suppression यह लेकर आये थे या क्यों आपसे distance बना रहे थे अगर थोड़ी सी भी आप दोनों में लड़ाई जगरे हुए है उसके reason क्या है यह सब कुछ कहेंगे मुझे कुछ major issues यहाँ पर नहीं लग रहे है इनके family के responsibility इनके उपर है कोई couple यहाँ पर involvement है उसको लेकर भी clarity देंगे आपको अगर कोई past में conflict हुई है उसको लेकर माफी भी मांग सकते है कोई mis behavior अगर किये है इन्होंने तो उसके लिए भी माफी मांगेंगे और साथ में ऐसा लग रहा है अगर इनके family life में conflict है जिस वज़े से आप से distance बनाते थे वो भी express करेंगे आपके partner ऐसा भी कहेंगे आपके partner की आपको लेकर stand लेने के लिए ready है पूरी दरी किसे ready है आपको कितना ज़ादा love करते है कितना इनके दिल में love है unconditional love है यह express करेंगे आपको fresh beginning के offer देंगे judgment करेंगे आपके साथ यह एकदम clear message आपके partner आपसे बातचीत करेंगे सब कुछ clear करेंगे और अपना love एक्स्पिस करेंगे आपके साथ आगे क्या करेंगे आपको लेकर क्या decision लेंगे यह सब कुछ यह कहेंगे आपको चलिए मैं देखना चाहूंगी और एक डिक से कि और क्या कह सकते हैं आपके partner आपको message क्या देंगे कि current thoughts से देख लेते हैं और क्या कहना है आपके partner को right now क्या कहना है आपको लेकर बहुत जाला passionate है आपके partner आपके साथ fresh beginning करना चाहते हैं यह express करेंगे और साथ में ऐसा भी कहेंगे आपके साथ फ्यूचर में यह family बनाएंगे आपको commitment देंगे तो आपको थोड़ा patience बनाने के लिए खह सकते हैं यह express कर सकते हैं आपके partner की future family यह आपके साथ ही बनाएंगे यह आपको बहुत साथा respect करते हैं आपकी बहुत साथा कदर है इनको family तो यह आपके साथ ही बनाएंगे ऐसा कुछ express कर सकते हैं आपके partner और यह पूरी दरीके से आपके like में return आएंगे बहुत जल्ब वापस आएंगे यह भी clarity आपको देंगे चलिए मैं देखना चाहूंगी next action क्या लेंगे क्या जो कहेंगे वो action में भी दिखेंगे आपको देख लेते हैं वो भी क्या जो कहेंगे वो आपको action में भी दिखेंगे yes आपके साथ partnership करते हुए आएंगे हो सकता है कुछ लड़ाई जगरे हो इनके family में लाइफ में आएंगे action लेंगे आपको commitment देंगे balance करेंगे जो आप deserve करते हो वो भी आपको देंगे yes आपको stability offer करेंगे आप इनके wish fulfillment हो आपके partner definitely आपको commitment देंगे आपके साथ future family बनाएंगे जैसे कि मैंने कहा आप इनकी wish fulfillment हो यहां से भी वो ही energy निकल कर आये थे आपको हो सकता है relationship के start में feel हुई थी कि आपको आपके partner बहुत pamper करते है बहुत lovey-dovey energy होती है लेकिन कुछ time के बाद आप से थोड़ा distance बनाने लगे लेकिन again आपको feel होगी कि आपके partner के दिल में आपके लिए बहुत सार लव है आपको उनकी dream fulfillment हो और आप भी उनके साथ बहुत खुश रहेंगे आपको permanent वाली commitment यह देंगे fresh beginning यह कहेंगे भी आपको कि आपको लेकर passionate है आपको लेकर action लेंगे और future में वही होने वाला है आपको लेकर action यह लेंगे commitment देंगे और divine भी आप लोगों के support में होगी हाँ कुछ हो सकता है इनके family में थोड़ी problem हो यह कुछ situation में थोड़ी conflict हो सकते हैं आपके family में भी हो सकते हैं लेकिन बात में सब कुछ sort out हो जाएगी अब दोनों की ही wish fulfillment होगी तो yes बहुत positive feelings आज के दिन में आप लोगों के partner की है एकदम खुछ रही है positive energy के साथ रही है science यहां पर सारे निकल कर आये थे तो मैं अलग से नहीं कह रहे हूँ और यहां पर जो important number मुझे लग रहा है number five important है आने वाले five days आप लोगों के लिए important हो सकते हैं आपके partner definitely contact करेंगे call या message करके सबसे पहले अपनी feelings express करेंगे situation को describe करेंगे दिन आपके तरफ action भी लेंगे तो यही है आज के दिन में आप लोगों के लिए reading अगर resonate करी है तो मुझे comment section में जरूर से बताएगा वीडियो को like कीज़ेगा चैनल को subscribe किचेगा thanks for watching